तो children we were on to special journal entries, yes और नो? किसी को कंपाउंड एंट्री में कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज आस्क। समझ में आ गया? Related to goods taken over for personal use, charity and free samples, no problems. Then children, creation of asset goods के लिए यूज किया था हमने, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। लॉस ऑफ गुड्स पढ़ चुके थे, इसको इग्नोर किया था हमने। Return of goods we have done. Credit note, debit note समझ में आ गया? जब आप किसी पर्सन को अपनी बुक्स में क्रेडिट करते हैं तो आप कौन सा नोट देते हैं? बुक्स में किसी को क्रेडिट करते हैं तो कौन सा नोट देते हैं? क्रेडिट नोट। और लेते कौन सा है? Debit note. और जब किसी को बुक्स में डेबिट करते हैं तो कौन सा नोट देते हैं? डेबिट नोट। और लेते कौन सा है? क्रेडिट नोट। वो डायग्राम याद रखिएगा। लोन लेना देना was clearly understood by all, कोई प्रॉब्लम तो नहीं लोन लेने देने में? क्या हुआ? क्रेडिट नोट, डेबिट नोट, क्या प्रॉब्लम आ गई इसमें? डेफिनेशन में लिखेंगे क्या? अरे बड़ी आसान डेफिनेशन है, मैं सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये लेता हूं। आपने मिस्टर एक्स को गुड्स वापस किए तो कौन सा रिटर्न हुआ ये? मिस्टर एक्स को गुड्स वापस किए, sale return, purchase return. Receiver कौन हुआ? मिस्टर एक्स। तो एंट्री क्या बनेगी? Debit the receiver, X's account debit to purchase return. Purchase return गया बाढ़ में। डेबिट कौन हुआ यहाँ पे? एक्स। तो आप इसको कौन सा कागज का टुकड़ा देंगे? डेबिट नोट देंगे। गॉट इट क्लियर? तो अब डेबिट नोट की डेफिनेशन क्या हुई? That document which is issued to the supplier. कौन था supplier? Mister X, on account of goods returned to him. ये डेबिट नोट हो गया। समझ में आ गई बात? अब आपको मिस्टर वाई से गुड्स वापस मिले तो कौन सा रिटर्न हुआ ये? सेल्स रिटर्न। गुड्स वापस आ रहे हैं, ठीक है, तो सेल रिटर्न गुड्स आ रहे हैं, आपकी इनकम गिर गई, इनकम बढ़ती है तो क्रेडिट करते हैं, गिरेगी तो डेबिट। सेल रिटर्न डेबिट हो गया। गिवर कौन है? मिस्टर वाई। वाई गुड्स वापस कर रहा है आपको, तो Y is the giver. To mister Y आपने लिख दिया, तो वाई को क्रेडिट किया कि डेबिट किया? क्रेडिट किया। इतना समझ में आता है सबको? तो कौन सा नोट देंगे? क्रेडिट नोट देंगे। आपने वाई को क्रेडिट किया हुआ है, काम खत्म। समझ में आ गया? तो जब रिटर्न का ट्रांजैक्शन लिख के आएगा तो, तो एंट्री हर बच्चा कर लेता है, बट जब ट्रांजैक्शन लिख के आता है issued credit note, received credit note, issued debit note, received debit note, पूरा नानी माँ का खानदान याद आ जाता है, बट एंट्री नहीं याद आती। तो एंट्री क्या ही लॉजिक मैंने आपको समझाया था। इशूड क्रेडिट नोट अगर लिख के आया तो मतलब आपने अपनी बुक्स में किसी को क्रेडिट किया होगा। कब क्रेडिट किया होगा? जब आपने उससे गुड्स वापस लिए होंगे। मैंने बाईपास सर्जरी कर दी बीच में, आपने उसे क्रेडिट किया होगा। कब क्रेडिट किया होगा? जब वो गिवर होगा, जब वो गिवर, और वो गिवर कब होगा? जब वो आपको गुड्स दे रहा होगा। आपको गुड्स वो दे रहा है मतलब आपको गुड्स मिल रहे हैं, तो कौन सा रिटर्न हो गया? सेल रिटर्न की एंट्री हो जाएगी यहाँ पे। अभी भी नहीं समझे? पक्का? आप डेबिट नोट दे रहे हैं, ट्रांजैक्शन लिख के आए इशू डेबिट नोट, तो डेबिट नोट आप कब देंगे किसी को?
जब आप बुक्स ऑफ़ अकाउंट्स में किसी को डेबिट करेंगे। कब डेबिट करते हैं किसी इंसान को हम पर्सनल अकाउंट को? जब वो रिसीवर होता है। वो रिसीवर कब होता है? जब आप उसे कुछ देंगे। आप क्या देंगे उसे? चप्पल। गुड्स। आप गुड्स देंगे, गुड्स जा रहे हैं। कौन सा रिटर्न हुआ? परचेज रिटर्न की एंट्री कर लीजिए। इजी। उल्टे वाले में आप फंस जाएँगे। कैसे फंसेंगे सर हम? ट्रांजैक्शन लिख के आएगा रिसीव्ड क्रेडिट नोट। अब फंस गए सर। रिसीव्ड क्रेडिट नोट का पहले उल्टा करो। रिसीव्ड क्रेडिट नोट का उल्टा करो, क्या बनेगा उल्टा? Issued debit note. Debit note कब इशू करेंगे? जब आप किसी इंसान को, ऑर्गेनाइजेशन को डेबिट करेंगे। पर्सन को डेबिट कब करते हैं? जब वो रिसीवर होता है। वो रिसीवर कब होगा? जब आप उसको गुड्स देंगे, मतलब गुड्स जाएँगे आपके पास से। कौन सा रिटर्न हुआ? Purchase return, simple as that. तो डेरिवेशन याद रखेंगे ना तो समझ में आएगा। डेरिवेशन नहीं याद रखेंगे तो मेरे को आज तक नहीं समझ में आया 25 साल में, आपको कहां से 25 दिन में समझ में आ जाएगा। तो आप मेरे से पूछें सर रिसीव्ड डेबिट नोट होगा तो कौन सी एंट्री करेंगे, मैं नहीं बता पाऊंगा आपको, क्योंकि मैंने लॉजिक समझा है, रटा नहीं चीजों को। रिसीव्ड डेबिट नोट जब आप पूछते हैं ना, 10 सेकंड में मैं अपने ब्रेन को रिवाइव करता हूं। रिसीव्ड क्या है? डेबिट नोट। पलटी मारिए, issued credit note. Credit note कब इशू करेंगे? जब आप किसी को क्रेडिट करेंगे। पर्सनल अकाउंट क्रेडिट कब होता है? जब वो गिवर होता है। तो कोई इंसान आपको कुछ दे रहा है ना, क्या दे रहा है? चप्पल, गुड्स, वो गुड्स दे रहा है। Sales return, simple as that. तो जब भी रिसीव्ड डेबिट नोट और रिसीव्ड क्रेडिट नोट का कॉन्सेप्ट आए तो रिवर्स करके अप्लाई करिए, नहीं तो नहीं समझ पाएंगे। अंडरस्टूड एवरीबॉडी? क्लियर? चलिए next, started business with multiple assets हो चुका था, लोन हो चुका था, डेप्रिसिएशन हो चुका था, घोड़ा बकरी सुअर हो चुका था। उसके बाद आपको मैंने बोला था पर्सनल एक्सपेंसेस पे किए तो क्या एंट्री करेंगे, ये कर चुके हैं ऑलरेडी हम। बिजनेस की एसेट्स बिजनेसमैन अपने घर ले गया, we did this also. Lottery winnings कर चुके थे, paid money on behalf of somebody कर चुके थे, ऑर्डर्ड फॉर सप्लाई इंटरेस्ट यहां तक हो चुका था। We were to start today with bad debts. Ready everybody बच्चों? चलिए, अगर आपको याद हो कि बैड डेट्स का ट्रांजैक्शन अकाउंटिंग इक्वेशन में कैसे नोट होता था, जो पैसे मिल गए वो कैश में प्लस होते थे, डेटर में पूरा का पूरा अमाउंट ड्यू माइनस होता था। यस और नो चिल्ड्रन? ध्यान से सुनिएगा। ट्रांजैक्शन क्या लिखा हुआ है? Goods sold to whom children? Raghav. तो दो अकाउंट्स आपको कौन कौन से मिल गए? एक राघव मिल गया, वो आदि पुरुष वाला राघव मत समझ लीजिएगा, समझ में आ गया। और दूसरा क्या हो गया? Sales. Sales belong to the category of which account children? Nominal and Raghav personal. What's the rule for personal account बच्चों? Debit the receiver, credit the giver. Raghav को गुड्स बेचे गए हैं, he is the receiver और गिवर?
Giver receiver. Good morning नहीं हो पाई सबकी अभी। डेबिट करेंगे। ओके और गुड्स सेल्स हैं। नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या होता है बच्चों? Debit all expenses and losses credit all incomes and gains क्या करेंगे? एंट्री क्या बनेगी? Raghav account debit to sales इतना सबको समझ में आता है? कुछ दिन के बाद हमको राघव से लेने थे पाँच हज़ार रुपए but he is able to pay how much sixty पैसे इन रुपी वाई इंसॉल्वेंट हो गया। तो बच्चों, ये जो टेक्स्ट है सिक्सटी पैसे इन अ रुपी इसका क्या मतलब हुआ? Sir four thousand nine hundred ninety nine rupee forty पैसा नहीं दे पाया, साठ पैसा दे दिया। हम उससे कहेंगे, प्रभु, तुम ये साठ पैसा भी वापस ले जाओ, एहसान मत करो। What does this text mean sixty पैसे इन अ रुपी
Sixty percent of the total.
percent अरे क्लास थ्री में मैथ्स में पढ़ा होगा। कन्वर्ट सिक्सटी पैसे in a rupee into fraction तो सिक्सटी अपॉन हंड्रेड लिखते थे कि नहीं लिखते थे? Got it clear तो सिक्सटी पैसे इन अ रुपी का मतलब क्या होता है? सिक्सटी परसेंट तो राघव से पाँच हज़ार लेना है बट कितना मिलेगा बच्चों? सिक्सटी परसेंट और कितना नहीं मिलेगा? सर, ये कैसे आया? मैजिक ओपी शर्मा को जानते हैं सर आप? अब इतना ना समझ पा रहे हो तो थोड़ी सी मैथ्स बता देता हूँ। भाई total in percentage will anything be not more than hundred तो सिक्सटी अगर मिल गया तो बाकी कितना बचा? सिंपल एज that तो this money is received and ये लॉस हो गया बैड डेट्स का। सिक्सटी परसेंट कितना होता है बच्चों? पाँच हज़ार का। तीन हज़ार। और फोर्टी परसेंट कितना होता है? दो हज़ार। How much cash is coming in three thousand so we'll call it as debit what comes in कितना पैसा नहीं आएगा बच्चों? लॉस हो गया। नॉमिनल अकाउंट का रूल लॉस के लिए क्या बोलता है? Debit all expenses and losses अब आप गलती करनी स्टार्ट करेंगे। और आप गलती क्या करेंगे? आपने राघव को क्या कर दिया? क्रेडिट की डेबिट क्रेडिट और अगर मैं आपसे पूछूँ ना, इसका लॉजिक क्या है? 99 परसेंट बच्चा आंसर देता है, सर, बहुत आसान है ये। Belongs to the category of personal account rule क्या होता है पर्सनल अकाउंट का? Debit the receiver credit the giver Raghav कौन है? बिल्कुल excellent but giver of how much तो भैया जब ये गिवर तीन हज़ार का है तो फाइव क्यों लिख के बैठे हो? मौसी का बेटा है क्या जो रिश्तेदारी है इसके साथ? He is a giver of how much three thousand तो अगर बच्चों हम इसको गिवर बोल रहे हैं तो हमको कितना लिखना चाहिए? थ्री हम कितना लिख के बैठे हैं? फंस गया? तो या तो ये गलत है ये सही, या तो ये गलत है, ये सही। क्रेडिट द गिवर करके टू राघव तो आप लिख लेंगे, आपके नंबर भी आ जाएँगे। ज़िंदगी भर सही कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा। और जहाँ थोड़ी सी पढ़ाई एडवांस स्टार्ट हुई दो महीने के बाद, बारहवीं में सीए फाउंडेशन में आपकी कॉपी में ऑडी के सिंबल बनने स्टार्ट हो जाएँगे। आपको लगेगा यार बारहवीं में तो 95 आ गया, मेरा सीए फाउंडेशन या आईपीसीसी क्लियर क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि वहाँ पे टेस्टिंग कॉन्सेप्ट की होती है, यहाँ पे टेस्टिंग कॉन्सेप्ट की ग्यारहवीं बारहवीं में नहीं होती है। तो आपसे पूछा जाएगा सीयूटी के एग्ज़ाम में, ये पूरा ट्रांजैक्शन आपको दे देंगे और बोलेंगे Raghav will be credited as per the following rule, colon sign. चार लॉजिक आपको मिलेंगे, credit the giver, debit the receiver वगैरह वगैरह। और आपने अगर क्रेडिट द गिवर पे टिक किया तो जैसे मैंने गोला बनाया है, आप भी तो गोला ही बबल भर के आएँगे, नंबर भी आपको गोले वाले मिलेंगे, फिर सड़क पे गोला बेचेंगे बर्फ़ का। तो he is not the giver of five thousand, he is the giver of how much? तो हमको यहाँ पे कितना लिखना चाहिए? तो सर आप यहाँ फाइव लिख के क्यों बैठे हैं? He was a debtor earlier with how much? अब ये इंसॉल्वेंट हो गया, कोर्ट ने इसको बैंकरप्ट साबित कर दिया, राघव हमारे लिए मर चुका है, राघव से अब हमको कोई पैसे का लेन देन नहीं करना। तो हमें क्या करना है? राघव के अकाउंट को क्लोज करना है। कितने से क्लोज करना है? जितने से वो एग्जिस्ट कर रहा था। कितने से एग्जिस्ट कर रहा था? फाइव थाउज़ेंड से। तो Raghav was earlier a debtor और अ क्रेडिटर। जब यहाँ पे ये डेटर बढ़ा तो ये असेट हो गया, और असेट बढ़ता है तो मॉडर्न रूल क्या बोलता है? डेबिट द इंक्रीज. तो यहाँ पे आप राघव को रिसीवर भी बोल सकते हैं और debit the increase in asset भी बोल सकते हैं। बट इस एंट्री में चिल्ड्रन अगर आप राघव को गिवर बोलते हैं तो you should be putting how much? Three. But हमने कितना लिखा है? फाइव। तो हम यहाँ पे रूल अप्लाई करेंगे, credit the decrease in asset that is debtor. अब समझ में आया मैंने क्यों मॉडर्न रूल आपको कायदे से पढ़ाया था और क्यों मैं स्पेशल एंट्रीज में सब चीजें आपको पढ़ा रहा हूँ? नहीं तो सिंपली आंसर देना होता, I would have said मारो दाएँ से क्रेडिट द गिवर और लिख दो। बट फिर आप मेरे से चार दिन बाद पूछते सर गिवर तो ये सिर्फ़ तीन हज़ार रुपए का है, तो अगर credit the giver in uncle को बोल रहे हैं तो वैल्यू हमारी कितनी होनी चाहिए? थ्री। बट आप कितना लिख रहे हैं? फाइव। हो जाता ना मिसमैच, और फिर उस दिन डाइवोर्स की स्थिति आती है आपकी और हमारी। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? So please update this super quickly और क्रॉस का भी प्रयोग आप करेंगे। He is the giver, absolutely correct, but with rupees three thousand. प्रश्न उठता है जब ये गिवर तीन हज़ार रुपए का है तो यहाँ पे आप पाँच क्यों लिख रहे हैं? इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमको इसका अकाउंट क्लोज करना है। Okay, be quick to this.
Let's proceed further. Next children, ये जो कहावत है सुबह का भूला शाम को घर लौट आए तो उसे भूला नहीं बोलते, क्या बोलते हैं सर? उसे भटका भटका बोलते हैं, भटका भूला नहीं बोलते। तो सुबह का भूला शाम को अगर घर चला आए, ही और she is not called as भूला, what they are called as children? भटका बोलते हैं उसको, भूला नहीं बोलते हैं। तो किसी राघव जैसे कस्टमर ने पहले हमको पैसे नहीं दिए थे, इसके पास पैसे थे नहीं, इसकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। दो साल बाद, तीन साल बाद इसके मन में एक विचार आया कि चल के सर के पैसे टाइम पे दे दें, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बैड डेट्स की रिकवरी हो गई। क्या हो गई चिल्ड्रन? की रिकवरी। ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बैड डेट्स को आपने यहाँ पे डेबिट क्यों किया था? Because it was a loss. इसी का रिवर्स अप्लाई करते हैं चिल्ड्रन, इसी का reverse. Now it is not a loss, इसका रिवर्स क्या हो जाएगा? It's a gain basically. I repeat children, it's a gain. तो पैसा आएगा आपके पास, तो जब कैश आ रहा है, what we'll say, debit what comes in, और ये रिकवरी है चिल्ड्रन, तो it's a gain और it's a loss? It's a gain. तो हमेशा याद रखिएगा, बैड डेट्स जो होता है वो लॉस होता है, बट बैड डेट्स की जो रिकवरी होती है it is not a loss, it is a gain basically. तो एंट्री क्या बनेगी आपकी? Debit what comes in, cash account debit, credit all incomes and gains. समझ में आई बात की नहीं आई? कंफर्म? चलिए अपडेट this fast. और इसके बाद एक नए मोहल्ले के दर्शन करेंगे, और मोहल्ले का नाम क्या है? इंक्रीज इन असेट। कौन सी असेट यहाँ पे नजर आ रही है? कैश। हाँ, कैश के लिए आप यूज कर सकते हैं, but here it is only credit all incomes and gains, nothing else. समझ में आई बात सबको? चलिए अब एक नए मोहल्ले के दर्शन करते हैं बच्चों। सेफ्टी ऑफ मनी के लिए हम क्या करते हैं as a business? We open a bank account and do all give and take transactions through bank, through bank. Ready to understand? चलिए, तो बैंक में सबसे पहला काम क्या करना पड़ता है आपको? ओपनिंग अ बैंक अकाउंट। कैसे बैंक अकाउंट ओपन होता है ये सब तो फाइनेंशियल लिटरेसी की क्लास का कोर्स बता देंगे, बट यहाँ पे आपको सिर्फ एंट्री से लेना देना है। तो बैंक में अकाउंट ओपन करने का क्या मतलब है? बैंक जाएँगे, चाबी लेके डिब्बा खोलेंगे, एक कार्टून का डिब्बा रखा रहेगा स्टील का कनस्टर, और उसी में उन्हें पैसे डाल देंगे। ऐसे बैंक अकाउंट ओपन होता है? नो। आप बैंक जाते हैं, फॉर्म वगैरह भरते हैं, necessary documents, Aadhaar card, PAN card, business के डॉक्यूमेंट्स, ये सब देते हैं। बैंक आपको एक यूनिक आईडी अलॉट करता है। क्या? यूनिक आईडी, जिसको आप बोलते हैं account number. What account number. फिर आप बैंक के साथ जितना भी give and take of money करेंगे वो उसी अकाउंट नंबर के रेफरेंस में वहाँ पे रिकॉर्ड होता रहेगा। तो जब आप अकाउंट ओपन करते हैं तो ultimately you pay some money to the bank. तो bank is the receiver children और bank is the giver. Bank is the receiver. Personal account का रूल क्या बोलता है रिसीवर के लिए चिल्ड्रन?
पर्सनल अकाउंट का रूल रिसीवर के लिए क्या बोलता है? Debit. And money is going out when we open the account और it will come in children? Money will go out. तो रूल क्या बनेगा? क्रेडिट what goes out. समझ में आ गया? ये एंट्री शायद आपने पहले भी असाइनमेंट में ऑलरेडी की हुई है। चले आगे। नेक्स्ट, अब बैंक में आप पैसे जमा कराएँगे। क्यों जमा कराएँगे? अरे ऑब्वियस सी बात है, दुकान पे कस्टमर आया, you sold goods to him, he और she paid you cash, उसको बेसन में लपेट के कढ़ाई में तल देंगे? No. Where we'll send that money for safety and security? हम उस पैसे को बैंक में जमा कर देंगे। अगेन चिल्ड्रन, बैंक क्या हो जाएगा? Receiver, and cash is going out from your pocket. तो चाहे आप बैंक में अकाउंट ओपन करें, उस टाइम पैसा जमा करें या बाद में कभी भी डिपॉजिट करें, the entry remains same. Any doubts till this point? Next, अब आपने बैंक से पैसा निकाला, ध्यान से सुनिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। ट्रांजैक्शन लिख के आएगा withdrew rupees something from bank, या इसके आगे एक लाइन और अटैच हो जाएगी फॉर ऑफिस यूज, मतलब एक ही है। सो आप पैसे बैंक से आ रहे हैं या बैंक में जा रहे हैं बच्चों? आ रहे हैं। Now bank is acting as what children? Giver, and money is coming in और going out? Money is coming in. So cash is coming in, real account का rule debit what comes in, bank is the giver, the rule is credit the giver. समझ गए बात को? समझ गए बात को? Cash withdrawn for personal use, किसका पर्सनल यूज बच्चों? नौकर का पर्सनल यूज या ओनर का? ओनर का पर्सनल यूज। ओनर जब बिजनेस में कुछ कंट्रीब्यूट करता है तो आप उसे किस नाम से प्रस्तुत करते हैं? Capital. And when he takes out something, तो ओनर is the receiver और giver children? Owner is the receiver और the giver? Receiver. क्या करेंगे आप रिसीवर को? हेलो हेलो करेंगे उठा के, डेबिट करेंगे। और बैंक क्या हो गया? गिवर। पहली एंट्री आपको नजर आई होगी शायद, जहाँ पे डेबिट में भी पर्सनल अकाउंट और क्रेडिट में भी पर्सनल। इसकी कैटेगरी है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल और इसकी कैटेगरी क्या है? Artificial personal. Please इसको लिख लीजिए, नहीं तो आप आने वाले टाइम में भूल जाएँगे। चलो मूविंग अहेड चिल्ड्रन। बैंक है कि मंदिर मस्जिद चर्च गुरुद्वारा है? बैंक है ना। बैंक आपको सर्विसेज देगा बच्चों? क्या फ्री में देगा? नो। बैंक आपसे कुछ चार्जेस लेगा, बैंक चार्जेस, इंटरेस्ट। सर किस बात के? आप एटीएम कार्ड यूज करते हैं बैंक का, तो एटीएम के मेंटेनेंस के लिए पैसा कहाँ से आएगा? इसीलिए सौ रुपए का एनुअल चार्ज लगा दिया। बस सर सौ रुपए मेंटेन हो जाता है एटीएम, सौ रुपए आपसे लिया जा रहा है ना, लाखों करोड़ों कस्टमर्स होते हैं पूरे इंडिया में, सबसे पैसा लिया जाता है। एटीएम कंपनीज को इसमें से पैसे दिए जाते हैं कि भाई मशीन थोड़ी दुरुस्त रखना एकदम। There after जब आप चेकबुक लेते हैं बैंक से, चेकबुक पता है ना क्या होती है? चेक देखा है ना आपने? वेरी गुड। नहीं देखा तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि चेक देखने में कैसा होता है। खुल जा सिम सिम।
इस तरह का होता है चिल्ड्रन। सर आप चेक का क्या करते हैं? मैं रफ नोट्स बनाता हूँ इसमें। सर ये चेक में रफ नोट्स, ये सिंडिकेट बैंक की चेकबुक थी, कैनरा बैंक के साथ मर्ज हो गया, चेकबुक बेकार हो गई पूरी सौ लीफ की, तो मैंने सोचा इसको रफ वर्क के लिए इस्तेमाल कर लिया जाए, फुलर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। समझ में आ गई बात? तो अब अल्टीमेटली ये चेकबुक की छपाई होती है, बैंक का खर्चा होता है, तो बैंक पैसे किससे लेगा? हमसे और आपसे ही लेगा। फिर बैंक वाले आपको मैसेज भी भेजते हैं ना कि आपकी क्लास का टाइम क्या है, नहीं आपके पैसे डिपॉजिट हुए, पैसे निकले तो मैसेज आता है। तो मैसेजिंग सर्विस के लिए उन्होंने इन्फोसिस, उन्होंने एचसीएल, उन्होंने गूगल, ऐसी ऐसी कंपनीज के साथ टाइप किया हुआ है जो मैसेजिंग कंपनीज होती हैं, तो ये भी उनसे पैसे लेती हैं, तो बैंक के पैसे आपसे वसूलता है, दो रुपए, पंद्रह रुपए, बीस रुपए, इस तरह से। ये सब पैसे बच्चों दस साल पहले नहीं लिए जाते थे। दस साल पहले एटीएम कार्ड फ्री था, चेकबुक फ्री थी, मैसेजिंग चार्जेस भी फ्री थे। जब से माल्या छाप लोग बैंक के पैसे लेके भाग गए इतने ढेर सारे, तो बैंक ने सोचा कि माल्या से तो पैसा वापस आना नहीं है ना, नीरव चाचू पैसा वापस देंगे। नीरव चाचू मतलब नीरव मोदी। सर चाचू क्यों बोल रहे हैं? अरे all Indians are my brothers and sisters, तो मेरे पापा के ब्रदर हुए तो मेरे चाचा जी लगे ना। गॉट it clear? तो वो लोग पैसा लेके सरकार का और बैंक का भाग गए। अब बैंक उनसे तो वसूली कर नहीं पाएगा, तो बैंक इन सब चीजों की वसूली चिंदी चोर की तरह हमसे आपसे करता है। तो पहले ये सर्विसेज इसलिए फ्री थी क्योंकि इतना प्रॉफिट बैंक कमा लेता था कि कस्टमर से उसको पैसे लेने की जरूरत नहीं पड़ती थी। तो ये सब बीच बीच में ज्ञान मैं आपको एक्स्ट्रा देता रहता हूँ, इसकी कोई फीस नहीं होती है। तो अब वो लोग पैसा लेके भाग गए तो बैंक का प्रॉफिट चला गया, तो उतना पैसा वापस रिस्टोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमारी और आपकी गर्दन काटी जा रही है। अंडरस्टूड और नॉट अंडरस्टूड? पूछिएगा पापा मम्मी से, बताएँगे। Ten years ago chequebook saving account में फ्री होती थी, कोई पैसे नहीं लगते थे, मैसेजिंग का कोई पैसा नहीं था, एंड मेजोरिटी केसेस में एटीएम कार्ड भी फ्री था। सर तो बैंक कमाता कैसे था पैसे? प्रॉफिट ऑलरेडी बाकी एक्टिविटीज से इतना हो रहा है कि कस्टमर को अगर ये फ्री में भी दे दिया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बात समझ में आई? बात समझ में आई? चलिए, तो bank charge children is an expense और इनकम? एक्सपेंस। तो in that case children when it is an expense, तो बैंक आपसे पैसे वसूल रहा है। बैंक चार्जेस अगर एक्सपेंस है तो नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या बोलता है? डेबिट करेंगे। क्या बच्चों आप मेरे को ये बता सकते हो कि बैंक में जब चार्जेस आपसे लिए जाते हैं, मैनेजर अंकल पापा को फोन करते हैं, हेलो शर्मा जी आपके चार्जेस ड्यू है, जरा के जमा करा दीजिए। Is it like that? No. Bank क्या करता है? अकाउंट में जो पैसे पड़े होते हैं उसमें से काट लेगा। अच्छा सर मान लीजिए पैसा ही ना हो, जीरो बैलेंस हो तो, तो आपका बैलेंस नेगेटिव हो जाएगा, जब पैसा डालोगे तो कट जाएगा तुरंत। सर मान लीजिए हम अकाउंट में पैसा डाले ही ना, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, बैंक प्रेम पत्र भेजेगा आपके घर में, आपका स्टेटस भी नीरव मोदी की तरह, विजय माल्या की तरह हो जाएगा। सो बैंक से आपका पैसा कट जाएगा, तो आप कैश नहीं दे के आ रहे हैं, बैंक से चार्जेस कट गए। तो rule is credit the decrease in your bank balance, and bank balance क्या है?
एसेट है। फंडामेंटल लॉजिक is clear. तो being expenses, bank charges debit हो गया और बैंक से ही पैसे कट जाएँगे, आपकी असेट रिड्यूस हो जाएगी। So credit the giver rule नहीं होगा, क्या रूल होगा? Credit the decrease in asset. Please mark this children, please mark this. This is the only reason कि क्यों ये स्पेशल एंट्रीज मैं पढ़ाता हूँ बच्चों को। नहीं तो 90% केसेस में तो टीचर कहता है बस ये आएगा तो ऐसे कर लेना, ये आएगा तो ऐसे कर लेना। और अगर आपने लॉजिकली इनको नहीं पढ़ा तो आपको दो चैप्टर के बाद समस्या आनी स्टार्ट हो जाएगी। फिर आप कहेंगे सर अब आंसर नहीं आ रहा, सर अब अकाउंट समझ में नहीं आ रही, सर ये कैसे हो गया, क्योंकि आपने बेसिक ठीक से पढ़ा ही नहीं कभी। तो कोविड के टाइम पे उन्हीं को ज्यादा प्रॉब्लम आई जिनकी इम्यूनिटी कमजोर थी। इंजेक्शन लगाने के बाद क्या 10 मिनट में इम्यूनिटी बढ़ जाएगी? 99% केसेस में नहीं बढ़ेगी, 1% केस में बढ़ जाएगी। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा? 20 साल से रेगुलर योगा करिए, बढ़िया पौष्टिक आहार खाइए। यहाँ तो लोग चाउमीन, बर्गर, मोमोज खा खा के मुँह भी चिपड़ गया, एकदम मोमोज की तरह हो गया लोगों का, और इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं। चलिए भाई डन। नेक्स्ट, आपने बैंक में मनी डिपॉजिट किया, फिक्स्ड डिपॉजिट। कौन सा डिपॉजिट बच्चों? फिक्स्ड डिपॉजिट, क्योंकि बिजनेसमैन का करंट अकाउंट होता है बैंक में, और वो अपने करंट अकाउंट में लाखों करोड़ों कितने भी पैसे रख दें, सॉरी टू से, उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता। तो सर ये कौन सा इंटरेस्ट है? आप बिजनेसमैन है, सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट तो बिजनेसमैन को पर्सनली मिलेगा, बिजनेस में क्यों आएगा वो भाई? ये उसका भी इंटरेस्ट नहीं है। आपने बिजनेस का एक करंट अकाउंट खोला और बैंक को बोला भाई 1 लाख रुपए की एक एफडी भी कर दो हमारी, एफडी का जो इंटरेस्ट आएगा हमारे करंट अकाउंट में डाल देना उसको, एफडी का जो इंटरेस्ट आएगा हमारे करंट अकाउंट में डाल देना, ताकि हम इस कमाई को बिजनेस में इस्तेमाल कर पाए। सप्लायर से गुड्स खरीदें, उसको पैसा इसी में से दे दिया जाए। अंडरस्टूड? तो कुछ बच्चे मेरे से गई और बहस करते हैं, सर करंट अकाउंट पे कौन सा बैंक दुनिया में इंटरेस्ट देता है? कोई भी बैंक नहीं देता। तो सर ये कौन सा इंटरेस्ट है? करंट अकाउंट के साथ साथ आपका बैंक में एक फिक्स्ड डिपॉजिट, सेविंग नहीं है भैया, सेविंग पर्सनल अकाउंट होता है। इसीलिए कहता हूँ फाइनेंशियल लिटरेसी की क्लास को अटेंड करिए और ध्यान से अटेंड करिए। बिजनेसमैन का कौन सा अकाउंट होगा? सिर्फ करंट अकाउंट। बिजनेस का अपना वो सेविंग अकाउंट खोल सकता है, वो अलग रिकॉर्ड है। सेविंग अकाउंट का रिकॉर्ड एकदम अलग है, उसकी बिजनेस में लिखा पड़ी नहीं होगी। बिजनेस में कौन से वाले बैंक अकाउंट की लिखा पड़ी होगी? सिर्फ और सिर्फ करंट अकाउंट की। I repeat, सिर्फ और सिर्फ करंट अकाउंट की। तो आप अगर अपने पापा की शॉप पे, ऑफिस पे, फैक्ट्री में कभी जाएँ और देखें कि पापा नौकर को बोल रहे हैं, मुन्ना ये पांच हजार रुपए सो एंड सो एंटरप्राइजेस के अकाउंट में जमा करा दो और ये तीन हजार रुपए मेरे खाते में जमा करा देना। वापस जब मुन्ना पेन स्लिप लेके आया, भैया पैसा जमा हो गया, तो पापा अकाउंटेंट को अपने सेविंग अकाउंट वाली पेन स्लिप नहीं देंगे। बिजनेस में रिकॉर्ड कौन से डिपॉजिट का होगा? जो करंट अकाउंट में पैसा जमा हुआ। जो पापा के सेविंग अकाउंट में पैसा जमा हुआ उसका बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है, अनटिल अनलेस बिजनेस से पैसा निकाल के पापा ने अपने पर्सनल सेविंग अकाउंट में ना जमा कराया। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई?
पक्का? पीपल अंडरस्टूड? तो बैंक में आपके पापा ने बिजनेस का एक करंट अकाउंट खोला, एज वेल एज एक एफडी भी करवा दी बैंक में। बैंक मैनेजर भिखारी की तरह हाथ फैला के आ गया, भैया जी एक एफडी करवा दीजिए, थोड़ा बैंक का बिजनेस बढ़ जाएगा। तो पापा ने उसकी बात रखने के लिए एफडी करवा दी। पापा ने बोला जो इसका इंटरेस्ट आएगा वो हमारे बिजनेस के करंट अकाउंट में डाल देना, ताकि बिजनेस करने में थोड़ा सा पैसा हमें और मिल जाए। तो ये करंट अकाउंट का इंटरेस्ट नहीं है, किसका इंटरेस्ट है? एफडी का इंटरेस्ट है, जो कहां पे इनपुट किया जा रहा है? करंट अकाउंट में। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? अच्छा सर, मान लीजिए अगर हम करंट अकाउंट में इंटरेस्ट ना लेना चाहें तो मत लीजिए, over the period of time वो एफडी में जुड़ता रहेगा, तो चार पांच साल बाद जितने का एफडी का प्रिंसिपल अमाउंट होगा इंटरेस्ट के साथ मिल जाएगा। तो बैंक आपसे एफडी करवाते टाइम पूछता है इंटरेस्ट रेगुलरली लेना चाहेंगे या इसमें एक्यूमुलेट होने दें। If you से नहीं हम लेना चाहेंगे तो तीन तीन महीने पे वो इंटरेस्ट आपको दे देंगे, और अगर नहीं लेना चाहेंगे तो it will keep on accumulating. खोपड़े में बात गई? चलिए, तो interest children is an income और एक्सपेंस? इनकम, बट बैंक से आप पैसा निकाल नहीं रहे हो, आपके अकाउंट में पैसा जमा होता जा रहा है, तो आपकी असेट बढ़ रही है ना, तो असेट बढ़ रही है तो क्या रूल अप्लाई होगा? Debit the increase in asset. Debit the receiver नहीं बोल सकते बिकॉज पैसा कहीं बाहर से नहीं आ रहा है, पैसा कहीं बाहर से नहीं आ रहा, उसी बैंक अकाउंट में आपका मनी इंक्रीज होता जा रहा है। Understood the correct application of rule? अगर मैं डेबिट द रिसीवर भी बोलूं मेरा आंसर तो आ जाएगा, बट वो तरीका आंसर लाने का सही नहीं होगा। तो जब भी आप इस एंट्री को देखेंगे, आप एंट्री मतलब ट्रांजैक्शन को देखेंगे, आप एंट्री तो कर लेंगे बैंक टू इंटरेस्ट, बट आपके दिमाग में ये रूल होना चाहिए, ना कि debit the receiver and credit all incomes and gains. तो अगर गलत रूल आया तो आगे चल के फंस जाएंगे दूसरे तीसरे चैप्टर में। People are getting what I mean to say? Confirm? एक एग्जांपल लेता हूं। कार देखी आपने? कार देखी है सबने? कार का टायर भी देखा होगा। टायर पंचर होता है तो क्या करते हैं? कार बेच देते हैं। अच्छा, हवा भरवाते हैं और पंचर नहीं बनवाते कभी भी। हवा भरवाओ, खच्चर के साथ चलते रहते हैं। क्या करेंगे? पंचर बनवाएंगे ना। पंचर दो तरह से बनता है ट्यूबलेस टायर का। एक तो टायर पूरा अलग कर लीजिए और अंदर से उसको घिस के रब करके पेस्टिंग कर दीजिए, पक्का पंचर। और एक होता है वो नीडल होती है, वो नीडल में स्ट्रिप फंसाते हैं और टायर के अंदर घुसोड़ देते हैं, ठीक है, और फिर बाहर खींच लेते हैं, तो स्ट्रिप अंदर रह के ब्लॉक कर देती है। ये वाली टेक्निक बकवास टेक्निक है। क्यों सर? क्योंकि इस टेक्निक में जो स्ट्रिप अंदर लगी है, जिसने ब्लॉक किया है टायर के छेद को, वो धीरे धीरे सूख जाती है और वहां से उखड़ जाती है और फिर पंचर हो जाता है वो। नहीं समझे बात को? समझ में आ गया? और जब टायर खोल के रिपेयर होगा बच्चों तो पक्का पंचर बनेगा, वो कल को उखड़ेगा जल्दी नहीं। हार्ट में प्रॉब्लम है। कौन सी प्रॉब्लम होती है हार्ट में दुनिया में आजकल? लोग ज्यादा वो छोले भटूरे खाते हैं ना, क्या होता है? ब्लॉकेज होती है। ब्लॉकेज हटाने के दो तरीके हैं, या तो स्टंट डलवा लीजिए और या तो बाईपास। तो बाईपास बेटर है कि स्टंट बेटर है? बाईपास। स्टंट में प्रॉब्लम क्या है? पाँच दस साल बाद फिर से ब्लॉकेज होने लग जाएगी, क्योंकि स्टंट जो होता है वो कागज का तो होता नहीं है, प्लास्टिक का भी नहीं होता, वो किसी मेटल का होता है या किसी ऐसे स्ट्रक्चर का होता है जो फिर से क्लॉटिंग इकट्ठी करेगा। तो स्टंट डलवा लिया, पाँच दस साल तक तो ठीक काम करेगा और उसके बाद स्टंट भी ब्लॉक करने का ही काम कर देगा। तो बेस्ट क्या है चिल्ड्रन? बाईपास। घर में किसी दीवार में सीलन आ रही है तो क्या करें? उस दीवार के ऊपर एक कवरिंग लगा दें या उसका प्लास्टर हटवा के फिर नया प्लास्टर करवाएँ? नहीं तो सीलन बरकरार रहेगी ना, वही चीज यहाँ पे बच्चों। तो रूल सही होना चाहिए। तो अगर आपने रूल अप्लाई कर लिया, debit the receiver, bank debit तो हो जाएगा, आंसर तो आ जाएगा, फिर वो पक्का पंचर नहीं होगा। कौन सा पंचर होगा? कच्चा पंचर। वो स्टंट डलेगा, बाईपास नहीं होगा। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? मेरे कंप्यूटर में बार बार हर हफ्ते इंटरनेट की साइट से वायरस आ जा रहा है, तो क्या करूँ? हर हफ्ते वायरस क्लीन करूँ या एंटीवायरस इंस्टॉल करवा लूँ? सिंपल एज that. समझ में आ गई बात? तो फोकस है मेरा आपको पढ़ाने में कि भाई आप रूल सही याद करें। रूल अगर गड़बड़ हो गया सब बेड़ा गर्क हो जाएगा। लॉजिक समझ में आया कि नहीं? चलिए, डीमोनेटाइजेशन, ये ट्रांजैक्शन आपने कभी भी कहीं ना देखा होगा, ना आप देखेंगे, बट ऐसे खतरनाक ट्रांजैक्शंस आते रहते हैं। डीमोनेटाइजेशन की क्या एंट्री होगी चल रहे? कोई एंट्री नहीं। क्यों नहीं होगी सर? पुराने नोट लेकर गए और बदले में नए ले आए, क्या कोई इफेक्ट आया? अच्छा सर, मान लीजिए डीमोनेटाइजेशन में पुराने नोट जमा कर दिए और बैंक से बोला पैसा दो मत, हमारे अकाउंट में चढ़ा दो इसको, तब आप डिपॉजिट वाली एंट्री करेंगे, तब आप डिपॉजिट वाली एंट्री करेंगे। बट डीमोनेटाइजेशन का मतलब पुराने नोटों का चलना बंद और नए का चलना स्टार्ट। तो you went to the bank and did what? अगर लिखा होता डिपॉजिटेड ओल्ड करेंसी नोट्स, तो आपकी entry bank account debit to cash होती है, debit the receiver, credit what goes out. But यहाँ पे शब्द क्या है बच्चों? एक्सचेंज। तो यहाँ पे प्लीज लिख लीजिए, if the transaction uses deposited instead of exchange, the entry for deposit shall be passed. The entry for deposit shall be passed. समझ में आ गई बात? तो यहाँ पे शब्द क्या इस्तेमाल किया गया है बच्चों?
शब्द क्या इस्तेमाल किया गया है? एक्सचेंज। और इसकी जगह अगर शब्द होता डिपॉजिट, तो आप पैसा जमा करने की एंट्री करते। सबको पता है ना क्या एंट्री होगी? क्या एंट्री होगी? पैसा जब बैंक में डिपॉजिट होता है children, bank is the receiver, क्या करेंगे? Debit. Money is going out, real account. What's the rule for real account? Credit what goes out, bank account debit to cash. I hope so जो मैंने लास्ट वीक टेस्ट ऑर्गेनाइज किए थे अकाउंटेंसी के, सबने अटेम्प्ट कर लिए पूरे के पूरे। चलिए अगली क्लास से उनका करेक्शन स्टार्ट कराएँगे। Okay, people have done this, लिख लिया सबने? एनीबॉडी स्टिल राइटिंग? चौहान जी लिख लिया? Should I clear the screen? Entry भी लिख दी, bank account debit to cash account. चलिए वेरी गुड। चेक मिला आपको या चेक आपने दिया, चेक क्या होता है सबको पता है ना? ये होता है चेक, नजर आ रहा है? इस चेक पे आप लिखेंगे पे के आगे Saurabh sir rupees one thousand crore, समझ में आ गया? फिर ये चेक मैं किसको दे दूँगा? हलवाई को, कि इसको तुम बैंक को। मेरे बैंक वाले क्या करेंगे? डांस करेंगे, भांगड़ा क्या करेंगे? आपके बैंक में आएँगे और क्या करेंगे? मैनेजर गर्दन पकड़, चल पैसा निकाल। आपके बैंक में आएँगे और आपके बैंक वालों से पैसा लेंगे और मेरे अकाउंट में डाल देंगे। ये प्रथा दस साल पहले चलती थी, अब ऐसा नहीं चलता। अब क्या होता है? अच्छा सर पाइप होगा, पाइप के अंदर चेक डाल, फूक मार दी उस बैंक तक चला जाएगा। पता लगा बैंक की ब्रांच है कर्नाटका में, समझ में आ गया? और हमको चेक मिला न्यू दिल्ली में, कितना बड़ा पाइप लगाएँगे? अच्छा सर पाइप लगाए, सर आदमी लेके चला जाएगा। अब आदमी अगर हवाई जहाज से जाएगा तो खर्चा बहुत ज्यादा है, और अगर ट्रेन से जाएगा तो दो चार दिन बाद। पहले ऐसा ही होता था कर्नाटका में, बेंगलुरु में मान लीजिए मेरा कोई सो कॉल्ड बिजनेस चल रहा है, वहाँ पे कस्टमर को सामान बेचा गया, कस्टमर ने चेक दे दिया, कस्टमर ने चेक दे दिया, और मैंने अपनी ब्रांच में बोला है चेक जब कस्टमर से लोगे तो इलाहाबाद वाले ऑफिस का नाम डलवाना, बेंगलुरु वाले ऑफिस का नाम मत डलवाना। तो वो चेक बेंगलुरु से पचास घंटे बाद इलाहाबाद आएगा, फिर इलाहाबाद में मैं उसको अपने बैंक में जाके दे के आऊँगा, फिर यहाँ से बैंक का एम्प्लॉय ट्रेन से बेंगलुरु जाएगा और फिर वहाँ से पैसा लेके यहाँ आएगा। पच्चीस साल पहले ऐसा ही होता था। दस साल पहले थोड़ा सा डिफरेंस आ गया, एक एक महीना लगता था दूसरे शहर की चेक से पैसा आने में, एक महीना। तो सोचिए मैंने तो सामान बेच दिया, बट प्रॉफिट आने में कितना टाइम लग गया? एक महीना। क्या मेरा बिजनेस सर्वाइव कर पाएगा? तो हमें तो और पैसा लगाना पड़ेगा। तो सिस्टम को थोड़ा सा कम किया गया। क्या कम किया गया? सिस्टम को डिजिटलाइज कर दिया गया। तो आजकल जब बच्चों आप बैंक में चेक जमा करते हैं ना, चाहे चेक सेम ब्रांच का हो, सेम सिटी का हो या दूसरी सिटी का हो, कैशियर या बैंक का एम्प्लॉय अपनी कुर्सी से उठता तक नहीं है, वो उस चेक को स्कैन करता है।
स्कैन करके डिजिटली उसको ईमेल के थ्रू सॉफ्टवेयर पे अपलोड कर देता है। और आपका पैसा वेरी नेक्स्ट डे 24 घंटे के अंदर चला आएगा if the branch is situated in some other city. Same city में है तो हार्डली दो घंटे के अंदर पैसा आ जाएगा आपका। और अगर सेम ब्रांच का चेक है, मेरा अकाउंट भी H D F C bank civil lines में, आपका भी, इधर मैंने चेक दिया, खटाक से दो सेकंड के अंदर पैसा आ गया। बट अगर आपका अकाउंट डॉशे बैंक या स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक, ANZ Grindlays, NatWest, बड़े हाईफाई बैंकों में है, तो अगर दूसरे सिटी की भी चेक होगी ना, तो मैनी अ टाइम्स अगर आपने डेढ़ बजे से पहले चेक जमा कर दिया तो शायद उसी दिन शाम तक पैसे भी आ जाएँ। अब एसबीआई वगैरह इनको तो कस्टमर की जरूरत ही नहीं है, ये तो कस्टमर को अपने पिताजी का नौकर समझते हैं क्योंकि ये इतने बड़े बैंक्स हैं, ये कस्टमर को एकदम दलिद्दर समझते हैं। ओके, बट आईसीआईसीआई, एचडीएफसी ये दामाद समझते हैं, अरे आया है भागने ना दो, ये मुर्गा बड़ी मुश्किल से फंसा है। आप एसबीआई जाइए, पीएनबी जाइए, गए होंगे कभी इन बैंक्स में, उनका आपने कल्चर देखा होगा काम करने का, तो इन बैंकों में जाने का मतलब पहले दो जोड़ी बाटा चप्पल खरीद लीजिए आप। इतना दौड़ाते हैं, इतना दौड़ाते हैं, क्यों दौड़ाते हैं? इतना बिजनेस है इनके पास, इतना कस्टमर है इनके पास, इनको नए कस्टमर की जरूरत नहीं है, तो ये कस्टमर को दलिद्दर समझते हैं। और H D F C, I D B I, I C I C I, ये सब क्या समझते हैं कस्टमर को? दामाद। एकदम बढ़िया मैनेजर साहब अपने कैंपस में ऑफिस में बुलाएँगे, चाय नाश्ता करवाएँगे, और कहीं आप कहें कि हमें दो करोड़ का फ्लैट खरीदना है, लोन चाहिए, अरे भाभी जी के लिए फिर एक गिफ्ट भी आ जाएगा। समझ में आई बात कि नहीं? ये मार्केटिंग है बेसिकली। तो अब चेक की कहानी मेरी जुबानी सबको क्लियर हो गई। तो आपने चेक किस लिए दिया बच्चों? पैसे आ जाए, स्क्रीन पे देखिए, स्क्रीन पे देखिए, good morning, good afternoon, good evening, not good night. किसके लिए चेक दिया? एक्सपेंसेस के लिए। या तो गुड्स खरीदे या तो रेंट दिया। गुड्स खरीदे तो कौन सा अकाउंट डेबिट होगा? Debit all expenses. Rent pay किया तो कौन सा अकाउंट डेबिट होगा? Debit all expenses, rent account. बदले में कैश नहीं दिया, क्या दिया? चेक। तो you will pay cash और your banker will pay on behalf of you. Banker हमारे बिहाफ पे पे करेगा, तो बैंक इज द गिवर, या हमारा रखा हुआ पैसा बैंक में घट जाएगा, credit the decrease in asset. और आपने कभी-कभी चेक किसको दिया? सप्लायर को या क्रेडिटर को। तो सप्लायर कौन है मेरे एग्जाम्पल में? सोनू का भाई Monu. Monu is the receiver और गिवर? रिसीवर। पैसे आपने कैश नहीं दिए, किसके थ्रू दिए? बैंक के थ्रू। चेक दिया आपने, तो बैंक आपके अकाउंट से पैसा निकाल के आपके बिहाफ पे दे देगा। Bank is the giver. Bank में रखा हुआ पैसा कम हो रहा है, credit the decrease in asset. Fundamental logic is clear और नॉट? पक्का? कंफर्म? क्लियरली अंडरस्टूड? चलिए अब मजा आने वाला है।
अब बच्चों चेक दिया नहीं है, उल्टा चेक मिला है। तो चेक मिलने पे दो बातें होंगी, या तो आपने चेक को तुरंत बैंक में भेज दिया, या तो कुछ दिन के बाद भेजा। I repeat children, या तो तुरंत भेज दिया या तो कुछ दिन के बाद। मेरा एग्जाम्पल है कि आपको चेक तो मिला but sent to the bank later. Please आप लोग भी लिख लें इसको। चेक मिला पर बैंक में तुरंत नहीं भेजा। कब भेजा बच्चों? कब भेजा? कुछ दिन के बाद। खोपड़े में बात गई। सो, आज आपके पास चेक आ रहा है। सो अल्टीमेटली आप रूल अप्लाई करेंगे what is known as debit what comes in. खोपड़े में बात गई चिल्ड्रन, खोपड़े में बात गई। अगर सेल के लिए मिल रहा credit all incomes and gains, commission के लिए मिला again credit all incomes and gains, Sonu जैसे इंसान से मिला credit the giver. Cheque in hand क्यों डेबिट किया? Because check आया तो बट तुरंत बैंक में नहीं गया। जब बैंक में बच्चों गया ही नहीं, क्या आप बैंक को रिसीवर बोलेंगे? नो। ध्यान से सुनिएगा, जब मैं स्टूडेंट था क्लास इलेवेंथ में तो हमारे टीचर्स हमें बताते थे कि बेटा जब कैश, सॉरी, जब चेक आएगा तो आपको क्या मानना है? कैश। अभी वो बैंक में गया नहीं है। इस अप्रोच को काफी साल तक टीचर्स ने पढ़ाया और बच्चों ने पढ़ा। बाद में एक रिसर्च निकल के ये आई कि कैश हम क्यों मानेंगे इसको, भाई क्या ये कैश है? नो। तो कैश अज्यूम करना एकदम गलत है। तो इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने बोला ठीक है, अगर कैश ना यूज करें तो क्या यूज करें? तो रिसर्चर्स ने बोला चेक इन हैंड यूज करो कि चेक आया अभी हमारे हाथ में बट बैंक में गया नहीं। सर अगर तुरंत बैंक में चला गया, शांत रखिए, वो भी बताऊँगा, बिल्कुल परेशान मत होइए। तो cheque is received but bank में तुरंत नहीं भेजा, कुछ दिन के बाद भेजा। तो cheque is coming to you, debit what comes in, credit all incomes and gains, credit the giver. समझ में आ गई इतनी कहानी? इन फ्यूचर इस चेक को क्या करेंगे? भजिया की तरह तल के खा जाएँगे, बैंक में भेजेंगे। तो बच्चों एट that time bank क्या हो जाएगा? Receiver. Again at that time bank क्या हो जाएगा? रिसीवर। और आपने जो चेक लिया था किसी से, आज आप उस चेक को क्या कर रहे हैं? बैंक में भेज रहे हैं। The rule is credit what goes out. खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? अब कुछ लोग यहाँ पे बहस करते हैं और बोलते हैं सर इसको रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल मान के पर्सनल अकाउंट का रूल लगाते हैं और डेबिट द रिसीवर बोल देते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप ये भी कर सकते हो। फिर सर यहाँ पे क्रेडिट द गिवर बोल देंगे। गिवर क्या ये किसी को दे रहा है क्या? ये कोई इंसान थोड़ा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये चीज है, ये कोई इंसान नहीं है। तो correct rule in my opinion should be आया तो डेबिट व्हाट कम्स इन, गया तो क्रेडिट व्हाट गोज आउट। तो ये पर्सनल यूज करना थोड़ा बकवास लग रहा है मेरे को, दैट्स वाई मैं इसी रूल से पढ़ाता हूँ। समझ में आ गया? और सर अगर तुरंत आ गया तो क्या करेंगे? तुरंत आ गया तो बड़ा आसान है, बैंक में चेक चला गया, debit the receiver to respective जो भी आपकी इनकम होगी। कस्टमर से मिला, अगेन डेबिट द रिसीवर, और कस्टमर आपको चेक दे रहा है, क्रेडिट द गिवर, आप ये वाली एंट्री पास कर लेंगे। तो अगर चेक आया और तुरंत बैंक में चला गया तो एंट्री हो जाएगी bank account debit to customer. Cheque आया, कस्टमर से नहीं मिला, इनकम के लिए मिला, तुरंत बैंक में चला गया, एंट्री क्या हो जाएगी? Bank account debit to income. समझ में आई बात कि नहीं आई? पक्का? तो आप यहाँ पे एक एस्ट्रिक लगाएँगे, यहाँ पे भी एक एस्ट्रिक लगाएँगे और top of the page asterisk draw करके लिख देंगे इफ सेंट इमीडिएटली, और बाकी जो मैंने लिखा हुआ है वो आप लिख लीजिए क्विकली क्विकली। तो अगला प्रश्न ये उठता है, ये तो समझ में आ गया, if it is received and sent immediately तो आप बैंक को रिसीवर बोल के डेबिट करेंगे, but if it is received but not sent immediately तो आप चेक इन हैंड लिखेंगे when it is coming in and credit करेंगे when it is going out. अब क्वेश्चन ये है कि चेक तो आया बट क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शन नहीं दिया कि वो बैंक में गया कि नहीं गया, तो आप अज्यूम करेंगे while studying the topic called journal and accountancy कि उसकी भजिया नहीं तली जाएगी, वो तुरंत बैंक में चला गया। समझ में आ गया? समझ में आ गया। तो अगर आपको ट्रांजैक्शन मिलता है where cheque is received but it is not said कि वो बैंक में गया कि नहीं गया, तो हमारा अजम्पशन क्या होगा? तो हमने उसे बैंक में भेज दिया। बट ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, ऊपर की तरफ क्वेश्चन में ट्रांजैक्शन लिखा है cheque receive from Vijay Mallya, चार ट्रांजैक्शन के बाद लिखा है the cheque which was received is now sent to bank, is now sent to bank. तो जब मिला था तब आप cheque in hand account debit करेंगे, नीचे जब गया तो entry bank to cheque in hand करेंगे। कहने का मतलब पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ना पड़ेगा कि चेक मिला है वो तुरंत गया या बाद में गया। If it is not said कि वो बाद में गया है तो मान लेंगे जिस दिन मिला था उसी दिन चला गया। जर्नल में ऐसी प्रॉब्लम नेग्लिजिबल होती है। कैश बुक जब आप कल को पढ़ेंगे, ये भी एक चैप्टर है हमारा, ये भी बिजनेस में एक बुक बनाई जाती है, वहाँ पे हर क्वेश्चन में ये प्रॉब्लम रहता है, तो वहाँ पे क्लैरिफिकेशन नोट आपको यही दिया जाता है, when the cheque is received आगे क्वेश्चन में नीचे पढ़ लीजिए कि वो किस दिन बैंक में गया। अगर लिखा है किसी पर्टिकुलर डे पे गया है तो जिस दिन मिला उस दिन क्या लिखेंगे? चेक इन हैंड जब गया क्या अज्यूम करेंगे? To cheque in hand but जिस दिन मिला नीचे क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा कि वो बैंक में गया कि नहीं गया तो we'll assume that it is sent to the bank immediately okay तो जर्नल में ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, वहाँ पे आएगी तो वहाँ पे नोट लिखवा भी देंगे आप। समझ में आ गया बच्चों? नेक्स्ट एटीएम से पैसा निकाला, बहुत सिंपल सी बात है। अगर बिज़नेस के यूज़ के लिए निकाला तो सी एंट्री हो जाएगी, पर्सनल यूज़ के लिए निकाला तो डी हो जाएगी। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? तो मान लीजिए कि आप अपने पापा का एटीएम कार्ड जो शॉप वाला था, ऑफ़िस वाला, पर्सनल नहीं बिज़नेस वाला, वो गए और एटीएम से पाँच हज़ार निकाल लिए। एक हज़ार रुपए अपनी जेब में रखे, चार हज़ार रुपए अकाउंटेंट को दे दिए। तो पापा ने अकाउंटेंट को बोला, चार हज़ार रुपए cash withdrawn from bank for office use की एंट्री करना और एक हज़ार रुपए ड्रॉइंग्स की एंट्री कर लेना, क्योंकि ये पैसा हमारा बच्चा पार्टी मनाने के लिए ले गया है। समझ गए? नेक्स्ट, चेक एंडोर्स्ड, ये क्या कहानी है? ये कहानी बड़ी विचित्र है। आप एक बिज़नेस हैं, करेक्ट चिल्ड्रन? मिस्टर एक्स से आपको चेक मिला और मिस्टर वाई को आपने ये चेक दे दिया। दिमाग की बत्ती जलाइए मेंटोस खाए बगैर। अगर एक्स से मिला हुआ चेक बैंक में चला जाए, क्या आप किसी और को दे सकते हैं? क्या आप किसी और को दे सकते हैं? नो। सो, यहाँ पे जब आपको एक्स से चेक मिलेगा तो सो कॉल्ड आप एंट्री करेंगे cheque in hand account debit to X, और ये चेक जब आप वाई को देंगे बच्चों तो आप एंट्री क्या करेंगे? Y's account debit to cheque in hand account. खोपड़े में बात गई या नहीं गई? कुछ बच्चे यहाँ पे बोलेंगे sir bank account debit to X लिख दें। भाई bank account debit to X का क्या मतलब हुआ? चेक कहाँ चला गया? बैंक में। जब चेक बैंक में चला गया तो आप किसी को एंडोर्स कर पाएँगे क्या? नो, आप एंडोर्स नहीं कर पाएँगे। तो एंडोर्स शब्द का मतलब क्या होता है? ट्रांसफर। सर कैसे होगा? ये चेक मान लीजिए मेरे को किसी स्टूडेंट ने दिया, मैं इस चेक के पीछे खट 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 ट्रांसफर टू किसी पर्सन का नाम लिखूँगा और चेक उठा के उस पर्सन को दे दूँगा, तो क्या पैसे मेरे बैंक अकाउंट में आएँगे? नो। तो आपने चेक मेरे को दिया, मैंने किसी और को दिया, सीधे पैसा आपके अकाउंट से उड़ के उस पर्सन के अकाउंट में चला जाएगा। तो सर हम एक काम करें, हम इसकी एंट्री ना करें। एंट्री नहीं करेंगे तो फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल बुरा मान जाएगा। एंट्री तो करनी पड़ेगी, एक एंट्री चेक आने की और एक एंट्री चेक जाने की। But can you do the entry children bank account debit to X? That entry done would mean कि चेक कहाँ चला गया? बैंक में। When the cheque is sent to bank, क्या आप किसी को एंडोर्स कर पाएँगे? बिल्कुल भी नहीं। तो चेक वही एंडोर्स होता है जो आपने किसी से लिया पर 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 बैंक में नहीं भेजा। तो चेक मिलने की एंट्री और चेक देने की entry. But if the cheque is received and sent to bank, हम उसे एंडोर्स नहीं कर सकते। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर? पक्का? एक चीज और समझ लीजिए, ये दो तरह के चेक आपके सामने हैं, सबको नजर आ रहे हैं? दोनों में कुछ फर्क महसूस हुआ बच्चों आपको? इस चेक में दो ट्रांसफर्स लाइंस बनाई गई हैं, क्या इसमें ऐसा कुछ है? दिस चेक जिसमें ट्रांसफर्स लाइंस बनाई गई हैं, it is known as a crossed cheque. Sir ये क्या होता है? मेरे को आता है, मेरे को आता है, मेरे को आता है, मैं बताऊँगा, मैं बताऊँगा, मैं बताऊँगा। इस चेक का मतलब होता है कि आप जब बैंक में इस चेक को लेकर जाएँगे ना, काउंटर पे पैसे आपको नहीं मिलने वाले, ये पैसा आपके अकाउंट में जमा हो जाएगा। आप अपनी चेकबुक से एक चेक काटिए या एटीएम मशीन या गूगल पे से किसी को पैसा दे दीजिए। तो यहाँ पे फिजिकली चेक देने पे कैश की प्राप्ति नहीं होती। बट ये जो था जिसपे कुछ भी नहीं लिखा था, इसे क्या बोलते हैं? बेरर चेक। ये बड़ा खतरनाक चेक होता है। अगर ये सड़क पे गिर जाए और इस पे नाम लिखा हो अनिल अंबानी, और मैं बोल दूँ मैं हूँ अनिल अंबानी, तो बैंक वाले मेरे को पैसा दे देंगे। खोपड़े में बात गई या बिल्कुल नहीं गई?
आईडी भी
क्या कुछ नहीं दिखाना पड़ता। अगर आप एसबीआई, पीएनबी, केनरा बैंक, ये नॉर्मल बैंक्स में गए तो, but if you go to ICICI bank, HDFC bank, they work in very secured environment. वो आपसे कहेंगे अपनी आईडी प्लीज हमको दिखाइए, हमको आपके ऊपर शक हो रहा है। या अकाउंट होल्डर से फोन करके पूछ लेंगे कि तुम्हारे अकाउंट की चेक का पैसा लेने कोई आया है, आप ही ने चेक काटी किसी और ने काटी है? हम कहेंगे हाँ हम ही ने चेक काटी है, सो एंड सो पर्सन का नाम है। ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे। इस चेक का तो पैसा आपको कैश में मिलेगा नहीं, इसका पैसा कैश में मिलेगा, और बैंक वाले उस पर्सन का नाम एंटर करेंगे, बैंक वाले उस पर्सन का नाम एंटर करेंगे जब बेरर चेक का पैसा देंगे तो। तो आप अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट अपना ऑपरेट करते हैं, मैं बैंकों की बेवकूफी बता रहा हूँ आपको अब, व्हाट it, इन्हीं बातों को हम विरुद्ध रूप से डिस्कस करते हैं अपनी फाइनेंशियल लिटरेसी क्लासेस में। तो बैंक अगर एसबीआई है और मेरा वहाँ पे अकाउंट है और मैंने चेक काट के किसी स्टूडेंट को दे दिया, एसबीआई वाले उस स्टूडेंट को बेरर चेक का पैसा दे देंगे और ये लिखेंगे कि सौरभ सर ही पैसा लेने आए थे। प्रॉब्लम बात गई। बट अगर आप एचडीएफसी और आईसीआईसीआई में जाएँगे ना, वो आप ही का नाम लिखेंगे जिसको पैसा मिला है, ताकि कल को जब मैं बैंक को बोलने जाऊँ मैंने चेक काटा ही नहीं, मैंने तो किसी को बोला ही नहीं था, वो कहेंगे अच्छा ये चेक है हमारे पास आपका और आपने इस इस पर्सन को सो कॉल्ड बोला था पैसा दे दो, इस पर्सन का चेक पे नाम अगर नहीं भी लिखा होगा, क्योंकि ये जो पे होता है ना, पे के आगे आपको लिखना पड़ता है सेल्फ, क्या लिखना पड़ता है, एस ई एल एफ। तो जब मैं इस चेक को आपको दे दूँ और बोलूं जाओ एसबीआई से दस हजार रुपए निकाल लाओ, एसबीआई वाले मेरा नाम लिखेंगे कि पैसा किसने निकाला, मैंने निकाला। बट अगर मेरा H D F C ICICI bank में अकाउंट है और मैं पे के आगे सेल्फ लिखकर चेक आपको दे दूँ, वो मेरा नाम नहीं लिखेंगे, वो आपका नाम लिखेंगे और वो आपकी आईडी भी जमा करवा लेंगे अगर उनको शक पड़ा तो, नहीं तो आपको पैसा देंगे ही नहीं। अंडरस्टूड एवरीबडी? अंडरस्टूड एवरीबडी? पक्का? तो इससे क्लैरिटी होती है कि रियलिटी में किसको पैसा दिया गया है। तो बेरर चेक जो होता है ना बच्चों, वो एंडोर्स किया जा सकता है, क्रॉस्ड चेक एंडोर्स नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि ये जो ट्रांसफर्स लाइन है, ये इंस्ट्रक्शन है कि पैसा इसी इंसान को मिलेगा और किसी को नहीं, और वो भी कैश नहीं मिलेगा, अकाउंट में जमा होगा। तो कौन से दो तरीके के चेक एंडोर्स हो सकते हैं? एक जो बेरर हो और दूसरे जो बैंक में ना भेजे गए हो। I repeat children, जो बेरर हो ये एंडोर्स हो जाएगा और जो बैंक में ना भेजा गया हो। तो चेक को बेरर भी होना चाहिए और बैंक में ना भेजा गया हो, then only it can be endorsed. खोपड़े में बात गई। और सर अगर बैंक में भेज दिया एंडोर्समेंट नहीं हो सकता, सर क्रॉस्ड है तब भी नहीं हो सकता। तो बेरर चेक राजू ने दिया और मैंने बैंक में भेज दिया, can it be endorsed? Kaju ने दिया और बैंक में नहीं भेजा, can it be endorsed? Yes sir. Raju और काजू कोई भी चेक दे दें, सॉरी क्रॉस चेक दे दें, बैंक में भेजा हो चाहे ना भेजा हो, एंडोर्स्ड नहीं हो सकता। समझ में आई बात की नहीं आई बात? पक्का? तो अगर आपसे पूछ दिया जाए which type of cheques can be endorsed, आप लिखेंगे those which are not sent to bank और मिलेगा आपको अंडा। Those which are not sent to bank can be endorsed as well as they should possess which characteristic? Bearer. तो कोई भी बिजनेसमैन बेरर चेक किसी को नहीं देता, उसे खतरा लगता है, सड़क पे गिरेगा कोई दूसरा पैसा निकाल लेगा जाके। अंडरस्टूड और नॉट? तो एज अ बिजनेसमैन क्या आप किसी को बेरर चेक देंगे? नो। कौन सा चेक देना चाहिए? क्रॉस ही देना चाहिए। समझ गए? पक्का? लिखना चाहते हो तो प्लीज लिख लीजिए, काफी काम की चीज है। मूविंग अहेड, तो सबको कहानी समझ में आ गई। एलपीजी सब्सिडी, सर ये सब तो ट्रांजैक्शन था ही नहीं, मिलेगा भी नहीं, ये मेरे बनाए हुए हैं। एलपीजी सब्सिडी का पैसा कैश में आता है। इंडियन ऑयल वाले फोन करते हैं, हेलो गुप्ता जी आपका एक सौ पचास रुपए आके ले जाइए, ऑफिस कहाँ पे? अहमदाबाद में। अब गुप्ता जी जम्मू एंड कश्मीर से अहमदाबाद जाएँगे डेढ़ सौ रुपए लेने? नो। पैसा कहाँ पे आएगा? ये बैंक में। बैंक का बैलेंस, तो बैंक को आप रिसीवर भी बोल सकते हैं और debit the increase in asset भी बोल सकते हैं। सर कैपिटल क्यों लिखा जा रहा है? क्योंकि अल्टीमेटली एलपीजी सिलेंडर दुकान से पैसा दिया गया था और घर में इस्तेमाल हुआ था। अब यही पैसा घर वाला कहाँ जा रहा है वापस? दुकान पे। ध्यान से सुनिएगा, आपने राजू हॉकर को दो चप्पल हॉक के मारी और उसको एक हज़ार रुपए दी और एक सिलेंडर ले लिया। तो ये सिलेंडर घर में इस्तेमाल हो रहा है। It is called as what drawings government कह रही है सिलेंडर की कॉस्ट सिर्फ़ साढ़े आठ सौ रुपए है, हम आपको डेढ़ सौ रुपए वापस लौटा रहे हैं आपके बैंक में। तो आपका बैंक रिसीवर हो जाएगा कि नहीं? आपकी बैंक में रखी हुई बैलेंस वैल्यू बढ़ जाएगी कि नहीं? तो आपने क्या करना है बैंक को? डेबिट। जब पैसा निकाला गया था चिल्ड्रन तो हम इसे क्या बोल रहे थे? कितना निकाला गया था? बट थी कितने की सिलेंडर की वैल्यू? 850, डेढ़ सौ वापस आ गया। तो एक तरह से ये पैसा वापस बिज़नेस में रिस्टोर हो गया और ये क्या बन जाएगा? कैपिटल। क्योंकि पर्सनल नेम पे कितना पैसा निकाल चुके थे? एक हज़ार। बट सिलेंडर कितने का था? तो पर्सनल बेनिफिट एक हज़ार का मिला कि एट फिफ्टी का मिला? एट फिफ्टी का मिला ना, डेढ़ सौ तो आपके बिज़नेस में वापस लौट आए। तो क्योंकि पहले आप थाउज़ेंड रुपी को दिखा चुके हैं ड्रॉइंग्स, बल्कि होनी चाहिए ड्रॉइंग सिर्फ़, तो रिमेनिंग 150 को क्या शो करेंगे? कैपिटल का वापस कंट्रीब्यूशन। तो you can say it like this also, एक हज़ार आपने बिज़नेस से निकाला और डेढ़ सौ रुपए बिज़नेस में वापस डाल दिया। तो पैसे निकले तो ड्रॉइंग्स, आए तो कैपिटल। तो आपने इतना होमवर्क किया, कुछ क्वेश्चन नहीं भी किए होंगे जो अभी नहीं दिए होमवर्क में, क्या ये एलपीजी सब्सिडी डिमोनेटाइजेशन मिला? नहीं मिला। तो ऐसी कितनी चीज़ें आपको और मिलेंगी जो शायद आपके रेगुलर कंटेंट में अवेलेबल ना हो, और यहीं पे बच्चों का बस हंड्रेड से नाइनटी एट आ जाता है। तो इसलिए सोचना बहुत ज़रूरी है। जब भी खाली बैठे सोचे कि ऐसा ट्रांजैक्शन होगा तो क्या एंट्री होगी, मेरे से पूछें कम से कम। कुछ बच्चे टेक्स्ट वगैरह करते रहते हैं, सर इसमें ये ऐसे, इसमें वैसे, सर क्यों डिफरेंस आ रहा है? तो I feel very happy कि चलो कम से कम कुछ पढ़ने की चाहत है। So people understood this? People understood this? Next, cheque bounce कर गया। चेक है कि न्यूटन चाचू का रिश्तेदार है जो बाउंस कर गया? चेक बाउंस करने का मतलब जानते हैं? हाँ सर। सर चेक को ऐसे गुचड़ गुचड़ करके फेंका, सर कभी ना बाउंस करने वाला, क्योंकि इसके अंदर उतना थ्रस्ट या डिस्प्लेसमेंट करने की शक्ति है ही नहीं। तो चेक बाउंस करने का मतलब बिज़नेस की भाषा में क्या होता है? रिजेक्ट हो गया। क्या रिजेक्ट हो गया? कि भाई खाते में पैसा ही नहीं है। मेरे पास एक स्टूडेंट का फोन आया, सर हमारे पापा बिज़नेस कर रहे हैं, एक लाख रुपए का चेक एक कस्टमर ने दिया है, बैंक में गए तो बैंक का मैनेजर कह रहा है कि इनके खाते में तो है ही नाइनटी नाइन थाउज़ेंड, ये चेक मत जमा करिए, ये चेक क्या हो जाएगा? डिसऑनर हो जाएगा, बाउंस हो जाएगा, और आपको पांच सौ रुपए पेनल्टी अलग से देनी पड़ेगी क्योंकि आपने बैंक को परेशान किया है। क्या करें सर? मैंने कहा बड़ा सिंपल है, अपनी जेब से एक हजार रुपए निकालो और बैंक में जमा करा दो इसी कस्टमर के अकाउंट में, बैलेंस कितना हो जाएगा? एक लाख। फिर ये वाला चेक लगाकर पूरा का पूरा एक लाख रुपए निकाल लो, तो कम से कम ये नाइनटी नाइन थाउज़ेंड तो आ गया अपनी कस्टडी में। कितना पैसा फंसा है?
एक हज़ार। कस्टमर कहेंगे, ओए, तुम्हारे खाते में निन्यानवे हज़ार था, तुम एक लाख की चेक दिए थे, मैंने अपनी जेब से एक हज़ार जमा करके पैसा ले लिया है, जरा एक हज़ार ले आना। और अगर आप चेक नहीं लगाते तो ये पेमेंट भी फंसी रहती कि नहीं फंसी रहती? सिखाएगा कोई आपको एमबीए ये चीज़? कोई नहीं सिखाएगा। तो रियल बिज़नेस कैसे करते हैं? कोई नहीं सिखाता, कोई नहीं सिखाता। ये इंसान की सिर्फ़ अपनी अकल और ज़रूरत सिखाती है। फंडामेंटल लॉजिक is clear और नॉट? आप बोलेंगे, सर, आपके दिमाग में ये सब बातें कैसे आई? ये मेरे स्टूडेंट का कोई फ़ोन नहीं आया था, फर्जी आपको न्यूज़ दे रहा था। बहुत समय पहले की बात है, जब मैं ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ता था, in the year 96 97 I went to papa's shop. Papa and चाचा वाज डिस्कसिंग, ये नालायक कस्टमर है, एक लाख रुपए का सामान इसको बेचा है, चेक दे दिया है, नौकर गया चेक लेके बैंक, उस समय तो मैनुअल सिस्टम चलता था, तो बैंकर ने कहा भैया इनके अकाउंट में सिर्फ़ नाइनटी नाइन थाउज़ेंड रुपीज पड़ा हुआ है, अगर आप चेक लगाएँगे तो आपकी चेक डिसऑनर कर जाएगी और आपको चार्जेस अलग से देने पड़ेंगे। तो पापा ने चाचा को बोला एक काम करो, एक हज़ार रुपए इसके खाते में अपने पास से जमा करा दो और चेक लगा दो, तो कम से कम वो एक लाख रुपए ऑनर होके पूरा आ जाएगा। तो हमारा 99 तो हमको मिल ही गया, कितना पैसा फंसा है? लड़ाई करते रहेंगे कस्टमर से, और नहीं तो ये भी नहीं मिल पाएगा। That day I learn कि स्कूल जाने से ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। तो डेली मैं आधा एक घंटा पापा के ऑफ़िस ज़रूर जाया करता था और उनसे चीज़ें ज़रूर पूछा करता था। समझ में आया? तो real education is imparted outside the classroom. Real education is imparted outside the classroom. In the classroom we only make you idiot, we only make you idiot. But मेरे क्लास में कोई इडियट नहीं बनता है, सब सुपर जीनियस बन जाते हैं। खोपड़े में बात गई। तो अगर आपके पापा मम्मी का बिज़नेस हो और कस्टमर की हरकतों से परेशान हो और इस तरह की हरकतें हो, तो अपना मैक्सिमम पैसा कैसे सिक्योर करना है समझ में आ गया? चलिए अकाउंटेंसी की कहानी ध्यान से सुनिएगा। आपको राम ने चेक दिया और आपने इस चेक को तुरंत बैंक में भेज दिया, तो बच्चों बताइए who is the receiver? आपने बैंक में तुरंत ये चेक भेज दिया तो who is the receiver? Bank is the receiver. खोपड़े में बात गई। क्या आपको रात को सोते समय सपना आएगा कि इस राम के अकाउंट में पैसे हैं कि नहीं है? नो। चार दिन बाद बैंक से एक मैसेज आ गया कि वो जो चेक आप जमा करके गए थे उसके पैसे हम नहीं ला पाए क्योंकि राम के अकाउंट में पैसा था ही नहीं। सो चिल्ड्रन, ये एंट्री सही प्रूव हुई या गलत प्रूव हुई? गलत, क्योंकि आपने तो ये सोचा था कि बैंक बैलेंस बढ़ेगा और राम गिवर होगा, बट क्या चेक का पैसा आया? नहीं आया। तो इस एंट्री को क्या करना है? हटाना है। तो गुचुड़ मुचुड़ करके हटा दे? बिल्कुल भी नहीं। तो अगर आपको डॉक्टर ने गलत दवाई दे दी तो डॉक्टर हाथ डाल के मुँह के अंदर गलत दवाई बाहर निकालेगा? क्या करेगा?
सर डॉक्टर ऐसे से करेगा, एंटीबायोटिक देगा। व्हाट? एंटीबायोटिक जो उल्टा काम करेगी। तो बैंक टू राम की एंटीबायोटिक क्या हो जाएगी? राम टू बैंक। देखने में एंट्री लग रही है राम इज द रिसीवर, और आपने उसको कितने रुपए का चेक दे दिया, जा जाके पैसा ले ले, दस हजार का। क्या ये एंट्री का मतलब ये है? नो। इसीलिए बच्चों नरेशन लिखना पड़ता है। क्या लिखना पड़ता है? नरेशन। क्योंकि एंट्री देखने में क्या लग रही है, sir Ram is the receiver and bank is the giver, हमने राम को चेक से पैसा दिया है। क्या ऐसी एंट्री है? ये एंट्री डिसऑनर की है। ये इंपॉर्टेंस है नरेशन की। तो मेनी अ टाइम्स एंट्री देखने में कुछ और लगेगी बट उसका मतलब कुछ और है। कहते हैं ना everything that glitters is gold. नहीं सर, कभी कभी धूप में गैया का गोबर भी ग्लिटर करता है सर, तो वो गोल्ड नहीं हो सकता। ओके, तो गोबर छाप अप्रोच ना पड़े। तो बैंक टू राम एंट्री थी चेक मिलने की, डिसऑनर की एंट्री पलटी मारनी पड़ेगी। तो बुक्स में जो राम क्रेडिट था डेबिट होके इफेक्ट खत्म, और जो बैंक डेबिट था क्रेडिट होके इफेक्ट खत्म। तो ये थी दवाई जो कर गई शरीर को रिएक्ट, और ये थी एंटीबायोटिक। समझ में आया? तो एंटीबायोटिक आप क्यों ले रहे हैं? कि बॉडी में जो गड़बड़ी हो चुकी है वो रिपेयर हो जाए। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर। अब समझ में आया नरेशन की इंपॉर्टेंस क्या है? Transactions looking same may have different meaning which could be certified by putting the narrations. Okay? Next children, आपने मोहन भैया को चेक दिया था और ये चेक का पैसा मोहन भैया जब लेने गए तो मोहन भैया ने अपने बैंक वालों को चेक दिया। मोहन भैया के बैंक वाले हमारे बैंक में आए और पता लगा हमारे अकाउंट में तो पैसा ही नहीं है। चेक क्या हो गया? तो क्या ये एंट्री में सही में मोहन भैया रिसीवर बने? नो। क्या सही में बैंक गिवर है? नो। एंट्री क्या करना पड़ेगा? गुचुड़ मुचुड़ गुचुड़ मुचुड़ तो आप करेंगे नहीं, तो आप एंटीबायोटिक क्या करेंगे? मोहन को डेबिट किया था सही करने के लिए क्रेडिट, और बैंक को क्रेडिट किया था सही करने के लिए debit. Moral of the story is this, जो चेक देने और लेने की एंट्री होती है डिसऑनर की एंट्री उसी की उल्टी नहीं करनी है हमको, रिवर्स होती है। समझा गया? इतना खाना ही क्यों खाएँ कि उल्टी करने की नौबत आए। फाइन, तो प्लीज ये दो एंट्रीज लिख लीजिए चिल्ड्रन, तभी आपको रिवर्सल अप्रोच याद रहेगा, नहीं तो आप याद नहीं रख पाएँगे। Be quick, be quick, be quick. तो आज की सेवाएँ यहीं समाप्त होती हैं। अगले चार ट्रीटमेंट्स आप पढ़ेंगे, outstanding, prepaid, pre received, accrued and followed by discount के, फॉलोड बाय डिस्काउंट के। ओके, और प्रोबेबली अगली क्लास में इस चैप्टर का हो जाएगा राम राम सत्य। अंडरस्टूड? थोड़ा बॉर्नवीटा पी के आइएगा अगली क्लास में, क्योंकि दिमाग बहुत ज्यादा चलाना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक तो हम चूरन खा रहे थे, अब चटनी पीसने की कोशिश करेंगे। चलिए, दैट्स ऑल फॉर टुडे।